असलाम अलेकुम ओक जी हम आया की डिजीजेज कर रहे थे और हमने दो कर लिए हैं जविटा केलाजियोन और होडोलियम अब हम आया थीसरी पर विचेज बहुत इंपोर्टन है इसको आपने ध्यान से सुनने है क्योंकि इसका ट्रीटमेंट हो गएरा बहुत जादा पूछते अब बहुत जाए हैं तो इसमें आपने क्या जाए दिखने है कि यह क्या है जी सब एक्यूट या क्रॉनिक इंफ्लमेशन ऑफ ऐलेड मार्जिन ठीक है अभी तक किसी बहुत ज्यादा डिजीज में बहुत जादा डिफरेंस है तो इसमें भी बिल्कुल डिफरेंट है जो ह बहुत एक्यूट था वो उसमें पस थी साथ अब लिफराइटिस में क्या है एक तो सब एक्यूट होगा या क्रॉनिक होगा ज्यादा तर केसिक में प्रॉनिक होते है और यह वाइट ड्रम्स में हम कहते हैं कि आईलिड का इंफ्लमेशन गया इंफेक्शन है और अगर मैं बहुत बच्द आती है इसकी डीटाल टीछाइँ हो जाटी हम दो इसकी बिटिए निवाइट कू rider एक को हम interior कहते हैं जो सामने की किसी चीज में होगा infection एक को हम posterior होती है interior में फिर दो टाइप से आजाते हैं एक ulcerative होती है एक squamous होती है अब हम इनको बारी बारी डिसकस करेते हैं सबसे पहली हमारी है जी ulcerative अच्छा अब ulcerative blephritis में क्या होगा यह क्योंकि interior की type है तो इसमें मसला यह है कि जो हमारे पास glands of zis and mole है विकास जो सामने की चीज़ है इंटिरियर है जार है सामने कीछी चीज़ कोई तो आपको तक glands of zis and moles है वो आगे होते हैं zis and mole या फिर eye lashes में यह होगी inflammation अब आपने डियाद इतने डेफिनेशन के हिसाब से देखा जाए तो यह बिल्कुल इसकी डेफिनेशन होर्डोलियम एक्स्टेंडम जैसी है लेकिन फीचर इसके बिल्कुल डिफरेंट है कॉस भी इसकी वही है कि यह स्टेफलोगोकल इन्फेक्शन की वज़ा से ही होती है जिस तरह वह होती थी स्टेफलोगोकस और यह सी इसका कॉस है लेकिन अब इसके जो फीचर जैना वो बिल्कुल डिफरेंट है इस तरह से कि इसमें आय में जो पेशेंट प्रिजेंट करेगा वो करेगा कि मेरी आँख में बहुत शदीद खारश है शदीद इचिंग है, इरिटेशन है और ग्लूइंग ओफ दा लेशेज है ऐसा कुछ भी आपके होर्डोलियम यानि स्टाय में नहीं था ग्लूइंग भी होती थी, उसमें सिर्फ पस्ट फॉर्मिशन थी और चोटा साई गूला था और आईलिड में इडीमा था इसमें वो कहेगा कि मुझे बहुत ज़्यादा खारश है इरिटेशन भी है और साथ आईलिड मेरी चिपक जाती है आपस में खुलना भी मुश्किल होता है ठीक है यह पेशन केगा जब आप देखेंगे तो आपको क्या नजर आएगा जो साइन्स होंगे कि आईलिड के मार्जन जो है वो आलम।स्ट थोड़े भाहर आएवे है डीमा हुआ है आई पे और उसके साथ आपको नजर आएगा कि ग्लूइंग वी वी है और क्रस्ट बने हुए है अब मैं आपको दिखाती हूँ अब सी इस पिक्चर में यू कैन वेल अप्रीशियेट कि कितनी डिफरेंट है स्टाय वाली पिक्चर से बिगर्स इसमें ऑल्मोस जो आई लशेज हैं वो आपस में इतनी मेट्रड हैं कि नजर ही नहीं आ रही और जिसकी बहुत इंपॉर्टन बात है कि इसमें क्रस्ट बनते हैं या आपको यलो यलो जो डेपोजिशन नजर आ रही है ना उसमें स्टाय में या हॉर्डोलियम में ऐसा कुछ भी नहीं था इसमें ये चोट-चोटे सारे क्रस्ट हैं और क्रस्ट भी किस तरह से है जो हम अलसरेटिव फॉर्म भी पर रहे हैं अलसरेटिव लेफराइटिस तो इसमें होता ये कि अगर आप इन क्रस्ट को उखाड़ें या पील ओफ करने की कोशिश करें तो एक छोटा सा ब्लीडिंग अलसर बन जाता है पीछे यानि वो जगा ब्लीड करने लग जाती ठीक है ये अलसर क्यों है सारा का सारा ये भी बैसिकली है पस्ट फॉर्मेशन की वज़ा से ये अपको बताओं अब ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा तो आयलेड्स में क्या क्या हो सकते हैं मसले अब आपको खुद नजर आ रहा है कि आयलेड्स कितनी बुरी तरह से डामज थे तो यह हो सकता है कि आयलेड्स बिलकुली खतम हो जाएं इस कंडिशन को हम कहते हैं मेडारोसिस ठीक है या अपने लव्ज याद रफने मेडारोसिस आयलेड्स का खतम हो जाना लॉस अफ़ आ या फिर यह यह हो सकते है कि आयलेड्स इस तरह से मैट हो जाएं कि उनकी डिरेक्शन नुर्मली तो होते हैं ने कि नीचे की तरफ होते इस condition को हम कहते हैं Trichiasis ठीक है तीसरी condition ही कि आपकी जो आइलिड आइलाशेस हैं उनका color loss हो जाए Poliosis ठीक है तो यह सारी की सारी से complications हो सकती है या फिर आपकी आइलिड पूरी डूपी हो जाए टोसिस यह भी अभी हम डीटेल में पढ़ेंगे हैं Conjunctiva जो है जो है अंदर portion of lid को line कर रहे है उसका infection हो जाएगा तो conjunctivitis हो जाएगा अगर आपकी यह मैंने आपको जिस तरह बताया कि आपका यह आंक है और आपकी eyelashes आके आंक पर गिरने लग गए हैं तो यहां पर हमारे यह cornea के उपर लग रहे हैं तो cornea को irritate कर रहे हैं तो जहरी बात है कि यहां पर cornea में keratitis कर देंगे तो यह भी complication है इसकी ठीक है तो यह complication है अब important बात कि इसमें treatment जो हमने हमेशा याद रखनी है अच्छे से तो treatment इसकी चार चीज़ हम कर सकते हैं पहली बात तो इसमें हमने eyelids को साफ सुथरा रखना है हमने उन पर crusting नहीं होने देनी कोशिश ही करना है तो eyelid hygiene पहली चीज़ है इसमें हम patient को कहते हैं कि आपने दिन में दो दफा 25% हमारे पास आता है बेबी शेंपू का एक lotion आता है आये के लिए इसमाल के लिए बेबी शेंपू लोशन से दिन में दो दफा आये को धोना है this is eyelid hygiene फिर साथ उसके हम जाही सी बात है क्योंकि यह स्टेफलोगोकल infection है तो treatment में हमें हमें हमेशा anti-biotic देनी है साथ उसको हम anti-biotic दे देंगे ointment जो कि उसने उपर लगानी होगी which is mostly chloram fenicol हो सकती है या फिर sodium fucidic acid हो सकता है साथ उसका अगर inflammation बहुत जादा है और हमें नजर आ रहा है कि physician देखता है के condition बहुत खराब है तो साथ हम topical steroid भी कोई न कोई दे देते हैं जिसको हम कहते है कि दिन में चार दफा इस्तमाल किया जाए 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 फिलोरो मेथालोन होता है बहुत जादा है cases में जाए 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 तो आपने याद रखने हैं इसको में डीटेल में तब बताऊँगी टीक है यह अलसरी फॉर्म होगी दूसरी फॉर्म है इसकी squamous अपने बताने देखा है कुछ लोगों के ना ऐसे आपको देखे हैं आपको लगता है कि उनकी आई- इसकी अपने बिद्रिफ है वो जो होता है बिसकली squamous blephritis होता है अब squamous blephritis भी जो मसला है वो बिसकली है यही chronic infection है ग्लाइज ऑफ जी सेंड मोल का है लेकिन इसकी presentation बिल्कुल डिफरेंट है पेशेंट आपके पास आएगा जिसके clinical features है चले मैं पहले वही उसी पर आजाती हूं कि पेशेंट आपके आपके समेशा के complain करते है कि ऐसा अगता है मुझे कि मेरी आँखों में खुशकी है जाता है कि आँखों में पानी जाता है वाटरिंग उफ यह उसके clinical features है पेशेंट बताएगा पर जब आप देखेंगे तो फिर आपको नजर क्या क्या आएगा आपको नजर आएगा कि उसमें तरह देंडर अपने पेरेंस है और जब उन प्लेक को यह उदर से हटाएंगे तो कोई ulcer नहीं बनेगा जिस तरह ulcerative blephritis में bleeding ulcer बन जाता था इसमें कोई ulcer नहीं बनेगा जो फ्लेक्स बनेवे होंगे आइलेट्स पर यह बिल्कुल सॉफ्ट से होंगे ठीक है जी और का margin जो है वो बहुत कम edema होगा उसमें वरना blephritis जो पिछला था ulcerative वाल उसमें edema बहुत ज्यादा होता था ठीक है यह होगी इसके features जो different है उससे इसका cause almost unknown है कुछ खास बता नहीं है क्योंकि और याद रखना यह स्ट्रेफलोकल infection नहीं होता very simple तो यह इसकी सारी बात होंगी cause मैं बता दिये features आपको बता दिये complications इसकी और उसकी same है अगर बहुत ज्यादा सवेर होगा तो यह complications होगी वरना इसमें ज्यातर complications नहीं होती स्केमर्स blepharitis कम complicated होता है treatment भी same है eyelid hygiene normally eyelid hygiene से ही patients काफी बहतर हो जाते है साथ हम उसके कोई topical antibiotic दे देते हैं ताके अगर कोई infection होने का खतरा भी है तो वो ना हो ठीक है जी तो यह हमारी जो इसकी होगी फिर तीसरा हमारे पास आगया अब posterior हमने anterior के दोनों portions कर लिए ulcerative and squimmers अब आगे posterior blepharitis अब इसमें क्या होता है क्योंकि यह posterior infection है तो यह है inflammation of the meabomine gland जिसकी वजासे क्या होता है कि hyper secretion हो जाती हमारे Glen Mill17 in blood एक है डीक है ये आपको जनरल रहाएं के सब्धेशन नगा है तो इन इन आते हैं आपको बता दी कि कि डिफूज़ इंफ्लेमेशन और मेबोमियन ग्लाइंड भीक दो आधी है इसके वाइपर सिक्रेशन फिर्वादियों करने लग जाते अब इसको सिनरियो तो सिनेरियो तो नहीं लेकिन अगर डेफिनेशन पड़ी जाए तो यह बिल्कुल रिजेंबल करता है हॉर्डोलियम इंटरनम को लेकिन इस तोटली डिफरेंट उसमें आपको कोई इस तरह बाहर आई लैशिस पे आपको कोई येलो कलर की सिक्रीशन नजर नहीं आ रही थी उसम कि अभी तस्वीर में आपको दिखाती हूं सिम्टम्स और साइंस में बिल्कुल डिफरेंट है हॉर्डोलियम इंटरनम के केस में पेशेंट पेन और टेंडरनेस के साथ प्रेजेंट करते हैं लेकिन यहां पर जब पेशेंट आएगा तो वो कि आएगा आंखें जलती है ए जब आप देखेंगे चेक करेंगे एक्जामिन करेंगे तो यह आपको फैट के ग्लोब्यू इस तरह से नजर आएंगे उसके अलावा एडीमा अराउंड आएगावा होगा ठीक है यह फैट ग्लोब्यू जहना यह बिसिकली डागनॉस्टिक होते हैं और किसी स्वेर केसे म स्लिट्स भी नजर आ रही होती हैं और अगर आप हलका सा उसे मसाज करेंगे सारों में से निकल निकल के क्या बाहर आने शुरू हो जाएगा ऑईल जबकि होडोलियम इंटर्नम में पस बाहर आती थी ऑईल कभी भी नहीं आता था तो यह डिफरेंस है उसके और दूसरा बर रही हम अंटीबायोक्स देंगे ताकि कोई इंफेक्शन की वजा से इंफ्लमेशन होगी नो जरूरी नहीं इसमें स्टेफलोकोकस वाल लेकिन जो भी इंफेक्शन वाल रिज़ॉल्व जाएगा रिजानने से और वहं सिस्टैमिक भी देते हैं और टॉपिकल भी दे सकते ह लेकिन ज्यादातर सिस्टैमिक ही देते हैं ताकि इंफेक्शन जहां भी है वो रिजॉल हो जाए उसके साथ हम उससे वही आइलेड हाईजीन बेभी शैंपू वारा लोशन इस्तमाल करें ज्यादा इंफेक्शन या इंफ्लमेशन होगी तो प्रॉपिकल स्टिरोइट देंग और अर्टिफिशल टीर्स तो सबकी सेम है तो अगर की मसला होगा तो प्लफरेटिस में पूछ तेन इस वर्य इंपॉटन और थैंक्यू सो मच